Australia ने आरोप लगाया है कि चीन ने उसके नौसैनिकों पर सोनार पल्स से हमला किया है। जापान के विशेष आर्थिक क्षेत्र के पास अंतर्राष्ट्रीय जल क्षेत्र में एक चीनी युद्धपोत द्वारा असुरक्षित और गैर पेशेवर आचरण के कारण 14 नवंबर को ऑस्ट्रेलियाई नौसेना को कथित तौर पर मामूली चोटें आई है। ये घटना तब हुई जब रॉयल Australian Navy का HMAS Toowoomba ship संयुक्त राष्ट्र के प्रतिबंधों को लागू करने वाले मिशन के लिए जापान के पास अंतर्राष्ट्रीय जल क्षेत्र में काम कर रहा था। ऑस्ट्रेलियाई रक्षा मंत्री रिचर्ड ने कहा कि उनकी सरकार ने HMAS Toowoomba और पीपुल्स लिबरेशन आर्मी-नेवी के युद्धपोतों के बीच हुई मुठभेड़ के संबंध में चीनी पक्ष के सामने गंभीर चिंता व्यक्त की है। रिचर्ड मार्ल्स के मुताबिक ऑस्ट्रेलियाई जहाज अपने निर्धारित दौरे पर जापान के बंदरगाह की ओर जा रहा था, तभी चालक दल के सदस्यों को पता चला कि मछली पकड़ने का जाल शिप के प्रोपेलर में फंस गया है। जहाज पर मौजूद गोताखोरों ने जाल को प्रोपेलर से निकालने के लिए पानी के अंदर अभियान शुरू किया। ऑस्ट्रेलियाई रक्षा मंत्री ने आगे ये भी बताया कि इस ऑपरेशन के संबंध में एक संदेश भी सामान्य समुद्री चैनलों के माध्यम से प्रेषित किया गया था। तभी पीपुल्स लिबरेशन आर्मी-नेवी का युद्धपोत खतरनाक तरीके से ऑस्ट्रेलियाई जहाज के करीब आ गया। ऑस्ट्रेलियाई गोताखोरों ने चीन के नौसैनिकों को बताया कि वे प्रोपेलर से जाल निकाल रहे हैं और उनसे अपनी जहाज को दूर ले जाने का अनुरोध किया। रिचर्ड मार्ल्स के अनुसार दूसरी चेतावनी जारी होने के तुरंत बाद PLA विध्वंसक DDG 139 को अपने पतवार पर लगे सोनार को इस तरह से संचालित करते हुए पाया गया जिससे ऑस्ट्रेलियाई गोताखोरों की सुरक्षा को खतरा पैदा हो गया और उन्हें पानी के बाहर निकालने के लिए मजबूर होना पड़ा। ये तब हुआ जब चीनी पक्ष ने ऑस्ट्रेलियाई गोताखोरों द्वारा भेजे गए संदेश को रिसीव कर लिया। ऑस्ट्रेलियाई रक्षा मंत्री ने आरोप लगाया कि गोताखोरों को चीनी विध्वंसक के सोनार पल्स के संपर्क में आने के कारण मामूली चोटें आई है। मार्ल्स ने कहा कि ये असुरक्षित और गैर पेशेवर आचरण है। हमारे कर्मियों की सुरक्षा और भलाई हमारी सर्वोच्च प्राथमिकता है। यूके की डाइविंग मेडिकल एडवाइजरी कमेटी के अनुसार पानी के भीतर उच्च स्तर पर यानी सोनार पल्स के संपर्क में आने वाले गोताखोरों को चक्कर आने, बहरा होने या अन्य अंगों में चोट आ सकती है। चीन की ये आक्रामक कार्रवाई इस महीने की शुरुआत में ऑस्ट्रेलियाई प्रधानमंत्री एंथनी अल्बनीज की बहुप्रतीक्षित बीजिंग यात्रा के बाद आई है, जहां चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने द्विपक्षीय संबंधों को स्थिर करने की प्रतिबद्धता दोहराई थी। कैनबरा को उम्मीद है कि चीन ऑस्ट्रेलियाई शराब पर बैन और अन्य व्यापार प्रतिबंधों को वापस ले लेगा, जो पूर्व प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन के कार्यकाल के दौरान लगाए गए थे। हालांकि ऑस्ट्रेलियाई जल क्षेत्र में चीन की नौसेना की इस हरकत ने स्पष्ट कर दिया है कि बीजिंग के साथ अत्यधिक अपेक्षित सुलह की कीमत चुकानी पड़ेगी, जिस पर अल्बनीज प्रशासन विचार करना चाहेगा। अब आपका क्या कुछ कहना है जिस तरह से चीन ने यह हरकत की है उसे लेकर कमेंट कर कर जरूर बताएं। ब्यूरो रिपोर्ट, Bharat tak.